Hello guys, welcome back to the channel again with one new video regarding Colorfit Pulse, जिसमें अभी बहुत से मुझे रिसेंटली कमेंट्स आए हैं कि उनका जो है डाटा अभी जो है मिसिंग हो रही है। जैसे कि ये डाटा मिसिंग कैसे हो रहा है, इसके पीछे क्या रीज़न है और इसको आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, उसी के रिगार्डिंग ये वीडियो है। सो मेक श्योर वीडियो को एंड तक जरूर देखें, अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर एंड चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम इसी तरह से टेक अनबॉक्स एंड गैजेट से रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसके प्रॉब्लम्स पे। जैसे कि मेरे अभी रिसेंटली बहुत से वीडियोस पे मेरे कमेंट्स आई है कि उनका जो डाटा है, लाइक अगर आप कलरफिट की कोई नॉइज़ या फिर अदर कोई भी वॉच अगर यूज़ कर रहे हैं तो आपको इस ऐप में एक समरी में यहाँ पे आपको टोटली काउंट, लाइक आपने कितने डिस्टेंस कवर किए, कितने स्टेप्स, कितने calories, sleep hours, heart rate etcetera, सारे वो चीज़ आपके यहाँ पे होते हैं। इवन those information are आपकी जो है वॉच पे भी अवेलेबल होते हैं। सो, इनके बैक जो रिसेंटली आप यूज़ कर रहे हैं वो डाटा कैसे हो रही है डिलीट, तो देखिए इसके मैं यहाँ पे आपसे तीन चार ऐसे आपसे टोटल पाँच पाँच चीज़ें जो है शेयर करूँगा जो आप अपने फ़ोन के साथ इवन आपके वॉच के साथ वो चीज़ आप यूज़ ना करें, then you could be save your data. सबसे पहली बात, ऐप्स परमिशंस। देखिए जैसा कि अभी मैंने रिसेंटली जितनी भी वीडियोस बनाई हैं सब में मैंने कहा है कि इसे यूज़ करने के लिए आपको ब्लूटूथ की परमिशंस एंड ब्लूटूथ की परमिशंस के साथ साथ लोकेशंस की परमिशन एंड बैकग्राउंड में रनिंग। जैसे कि देखिए यहाँ पे बैकग्राउंड, यहाँ पे अभी मेरी यहाँ ऊपर में आपको लिखी हुई भी आ रही है रनिंग इन बैकग्राउंड कनेक्टेड, ठीक है, कि इसकी ऐप्स की तीन चीज़ें हमेशा आपको परमिटेड दे के रखनी है, ब्लूटूथ, लोकेशन एंड बैकग्राउंड की जो आपकी यूज़ है उसको एक्सेस दे के रखना है, ठीक है। अब देखिए ये डिलीट क्यों होती है। एक रीज़न है इसके डिलीट होने का कि जैसे कि आपकी जो फाइल मैनेजर होती है आपके एंड्रॉयड फ़ोन की, जिसकी भी फ़ोन हो, तो उसमें क्या होता है कि हमेशा इंटरनल में आपको एक एंड्रॉयड की फ़ोल्डर मिलती है, ठीक है, आपसे यहाँ पे जो है एक एंड्रॉयड की फ़ोल्डर होती है। तो कुछ कुछ केसेस में क्या होता है कि अगर ये एंड्रॉयड फोल्डर डिलीट होती है तो यहाँ पे आपके बहुत सारे ऐसे कैचेस होते हैं जो आपके ऐप्स एप्लीकेशंस जो है इसको यहाँ पे डाटा में स्टोर करते हैं। इन सब को डिलीट होने की वजह से आपका जो है देख सकते हैं नॉइज़ की एप्लीकेशंस है, तो यहाँ पे कुछ कैचेस एक्सेट्रा होते हैं, अगर वो डिलीट होते हैं तो आपकी डाटा मिसिंग होती है, ठीक है। सेकंड है कि अगर आप किसी ऐप क्लीनर, लाइक कि जैसे कि कोई एप्लीकेशंस क्लीनर होती है जिसमें आप जंक फाइल, कैचेस फाइल उसको डिलीट या फिर क्लियर करने के लिए अगर यूज़ करते हैं तो आपकी डाटा मिसिंग हो जाएगी वॉच की।
Third one is app locker. जैसे कि अभी परमिशंस की मैंने बात की, इसको बैकग्राउंड में परमिशंस देने की, तो कुछ कुछ एप्लीकेशन अगर आप एक्सटर्नल यूज़ करते हैं जो कि आपके डाटा को प्रोटेक्टेड या फिर ऐप्स लॉकर, तो वो क्या होता है कि जैसे ही आप यहाँ पे स्क्रीन ऑफ करते हैं तो वो आपको उसको बैकग्राउंड में रनिंग परमिशन नहीं देती है एंड उसको वो क्लियर कर देती है। तो अगर आप किसी ऐप क्लीनर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको मत कीजिए, उसकी वजह से भी जो है आपकी डाटा मिसिंग हो जाती है। नेक्स्ट वन इज़ कैचेस। देखिए कैचेस जो है रिसेंट ऐप की जो कैचेस में उसके बारे में सबके ऊपर में ये चीज़ नहीं होता। जैसे कि देखिए अभी मैंने 1116 क्या स्टेप्स काउंट किए, 45 कैलोरीज बर्न्स एंड 0.73 माइल, ठीक है। अब क्या होता है कि बहुत कोई रिसेंट ऐप्स डाटा से जो है इसे इरेज करते हैं, तो कुछ कुछ केसेस में क्या होता है कि उनका यहाँ पे जो है वो इरेज होता है, हो जाता है एप्लीकेशंस के। जैसे कि जो भी आप रिसेंट डाटा ऐप्स को यहाँ से क्लियर करते हैं इस तरह से, तो वो आपकी जो है कैचेस जो है आपकी रहेंगी वो क्लियर कर जो है के साथ साथ आपकी डाटा भी क्लियर हो जाएगी। So these are the on those cases, those reasons जिसमें आपकी डाटा मिसिंग हो जाती है आपके फ़ोन से एंड आपके वॉच से। तो इन सब चीज़ों को आप ना यूज़ करें, पांचों चीज़ों को, कि लाइक आपको ब्लूटूथ की परमिशन एक्सेट्रा देकर रखनी है, डिलीट फोल्डर नहीं करना है एंड्रॉयड फोल्डर को, ऐप्स क्लीनर का इस्तेमाल नहीं करना है, ऐप लॉकर का, उस तरह से आपको जांच लेना है, ठीक है। मैं ये ना कहूँगा एकदम नहीं करने के लिए, बस उसके अकॉर्डिंगली आपको जान लेना है। क्लीन रिसेंट डाटा को आप अगर क्लीन करते हैं तो नॉइज़ फिट की ऐप को छोड़ करके करें। इन सब के बावजूद भी अगर होता है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। एंड वन मैं सजेशन देना चाहूँगा जो कि आप अपने डाटा को जो है सेव करने के लिए आप कर सकते हैं। आपको अपना जो है एप्लीकेशंस को ओपन करना है, जो आपकी नॉइज़ फिट एप्लीकेशंस है उसे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे आना है। सेटिंग्स पे आने के बाद आपके यहाँ पे जो परसेंटेज शो है वहाँ पे आपको टैप करना है। टैप करने के साथ ही साथ नीचे यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको एक ऑप्शंस मिलती है गूगल फिट की, तो आप गूगल फिट का इस्तेमाल कीजिए। गूगल फिट का इस्तेमाल करने से क्या होगा कि आपकी बहुत जो डाटा है ऑनलाइन पे आपकी सेव हो जाएगी by the help of Gmail. So ये सब कुछ ऐसे रीजंस थे जिनकी वजह से डाटा क्लियर आपकी जो है मिसिंग हो जाती है एंड कैसे आप सेव कर सकते हैं वो मैंने आपसे शेयर की। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा कुछ भी रिलेटेड क्वारीज होता है तो आप बेफिक्र होकर मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। So till now thanks for watching video.